दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में आप सभी के लिए, जैसा कि मैंने वायदा किया था, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, आयकर, विवाह प्रमाण पत्र, क्या पुराने जो मूल जाति चलेंगे, किसको नया बनवाना है, किसको नया नहीं बनवाना, क्या आयकर ज़रूरी है, बोनस जो अंक हैं किनको मिलेंगे, क्या सीएचए को बोनस मिलेगा, तमाम इन्फॉर्मेशन। इसके अलावा जो वेरिफिकेशंस होगा, इस बार थोड़ा सा बदलाव किया गया। पहले दो गुना जो अभ्यर्थी बुलाए जाते थे कुल पदों के, अब डेढ़ गुना ही अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे। तो आपके जितनी भी क्वेरीज हैं, यानी कि जिस दिन नोटिफिकेशन आया था पंद्रह दिसंबर को, मैंने सिर्फ छोटी सी जानकारियाँ दी थी, काफ़ी सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन थी जो मैं आज बताने वाला हूँ। और इस वीडियो को देखने के बाद इतना दावा मैं कर सकता हूँ कि आप लोगों की तमाम जो कन्फ्यूजन है वो दूर हो जाएंगे। आराम से, तबीयत से, तसल्ली से इस वीडियो को आप लोग देखेंगे तो आपको सब कुछ समझ में आएगा कि कौन सा जाति मूल चाहिए, सारी चीज़ें की एक एक करके बताने वाला हूँ। और इसी नोटिफिकेशन में सारी की सारी चीज़ें लिखी गई हैं, लेकिन एक समस्या जो है वो ये है आपके साथ कि आप लोग इसे पढ़ नहीं पाते, और अगर आपने पढ़ भी लिया तो आपको ये चीज़ें समझ नहीं आ पाती हैं। ठीक है, सबसे पहले तो आरक्षण का जो लाभ है वो राजस्थान के मूल निवासियों को दिया जाएगा, और ये दो नंबर पॉइंट है, इसको लेकर के बहुत सारे अभ्यर्थी कंफ्यूजन में हैं। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ मूल निवास की ही बात कर लेता हूँ। आप देखिए, मूल निवास आप जहाँ रहते हैं उसे कहते हैं आपका मूल निवास। तो मूल निवास पिता के नाम से जारी किया हुआ होना चाहिए। ये सिर्फ उनके लिए है जो महिला अभ्यर्थी हैं, वो विवाहित नहीं हैं, यानी कि अविवाहित हैं, उनके लिए ये सारी चीज़ें बताई गई हैं कि उनका जो मूल निवास है पिता के नाम का हो। जैसे ही आपकी शादी हो जाती है तो आपका नाम आपके राशन कार्ड से, आपके पिता के राशन कार्ड से, वहाँ की वोटर लिस्ट से, सारी चीज़ों से हट जाता है। तो वहाँ से बेसिकली बात यह है कि वहाँ से इश्यू भी नहीं होगा आप लोगों का। तो ये इस चीज़ को समझने के लिए इन्होंने ये कहा है। अब इसमें ये डिटेल में इन्होंने इसलिए नहीं बताया कि कन्फ्यूजन हो जाता, इसलिए इन्होंने कहा है कि आरक्षण का जो लाभ है राजस्थान के मूल निवासियों को ही दिया जाएगा और पिता के नाम से जो जारी जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र है वो ही होना चाहिए। तो इसमें दो चीज़ें हैं, अगर आप अनमैरिड हैं तो पिता के नाम का होना चाहिए, मैरिड है तो आपके पास आपके पति के नाम का ही बनेगा, पिता के नाम से इश्यू ही नहीं होगा। तो इस चीज़ को भी आप लोग समझें, जो भी आपके पास मूल निवास है, ठीक है, वो आप लोग लगा सकते हैं। लेकिन राजस्थान से बाहर के जो अभ्यर्थी हैं, जैसे काफ़ी लोग इसमें फॉर्म भरते हैं, हरियाणा, पंजाब के, उत्तर प्रदेश के, बिहार के काफ़ी सारे बच्चे आते हैं, तो उनको आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाए, उनको जनरल कैटेगरी में माना जाएगा। तो मूल निवास आपके पास पिता के नाम का हो, लेकिन अगर शादीशुदा महिला अभ्यर्थी हैं तो आपके पति का नाम का भी चल जाएगा। इसको लेकर के कन्फ्यूजन होने की आवश्यकता नहीं है बिल्कुल भी। आप देखिए दोस्तों, जो हम आपको बता रहे हैं, अनुसूचित जो क्षेत्र है यानी कि टीएसपी एरिया है, विवाह के बाद से अनुसूचित क्षेत्र का सद्भावी निवासी है तो उसे अनुसूचित क्षेत्र का अभ्यर्थी माना जाएगा। कार्मिक विभाग की अधिसूचना 21/10/2019 के अनुसार अनुसूचित क्षेत्र के अभ्यर्थी से विभाग के माध्यम से संबंधित है। ये टीएसपी का है, ठीक है। तो टीएसपी में क्या हो रहा है कि जो विवाह के बाद उनको, वैसे टीएसपी एरिया में किसी लड़की की शादी हुई तो उनको विवाह के बाद, देख विवाह के माध्यम से संबंधित है, तो विवाह के बाद उनको टीएसपी का मान लिया जाता है। इस तरीके से जैसे अन्य राज्यों के जो ओबीसी हैं, एससी एसटी, उनको यहाँ उन कैटेगरी का लाभ नहीं मिलता, लेकिन टीएसपी में ये व्यवस्था की गई थी 21/10/2019 को। अब जो विडो एंड डाइवोर्स जो कैंडिडेट हैं, महिला अभ्यर्थी हैं, वो सुन लीजिए। देखिए, अगर आप विडो हैं तो आपको अपने हस्बैंड की डेथ का सर्टिफिकेट लगाना होगा। अगर आप डाइवोर्स हैं तो तलाक की डिक्री लगानी पड़ेगी। जो तलाक की जो डिक्री है, तलाक की जो डिक्री है यानी आपका जो तलाक है वो जो आवेदन की लास्ट डेट है इन तीनों ही भर्तियों में, उससे पहले हो जाना चाहिए। अब आप कहेंगे कि हमारा तो चल रहा है, हमारा तो ये हो रहा है, वो हो रहा है, उसका कोई जवाब हमारे पास नहीं है। हमने स्पष्ट बताया है, तलाक जो है वो आवेदन की लास्ट डेट से पहले पहले आपका होना चाहिए, ठीक है, आवेदन की अंतिम तारीख तक, ठीक। अंतिम तारीख के बाद जो कुछ होगा वो विभाग जाने, आप जाने, कोर्ट कचहरी जाने, इससे कोई हमें मतलब नहीं है। अब देखिए, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के सभी कैटेगरी के शत प्रतिशत पद महिलाओं हेतु आरक्षित, क्योंकि महिलाओं के लिए ही है। बाकी जो सहायक रेडियोग्राफर लैब टेक्नीशियन भर्ती है उसमें 70-30 का अनुपात, यानी कि 30% जो पद हैं, एक मान लीजिए 100 पद मान लेते हैं, 100 में से 70 पद पुरुषों के, 30 पुरुष पद हैं जो महिलाओं को, या लैब टेक्नीशियन और एआरटी में, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए स्पष्टीकरण भी इन्होंने दिया है, सारी चीज़ें इन्होंने बताई हैं, ये देख सकते हैं, ये अलग चीज़ है। अब आइए यहाँ पर दोस्तों, जो विडो एंड डाइवोर्स को जो रिजर्वेशन है आठ परसेंट है, दो परसेंट यहाँ पर तलाक को है, आठ परसेंट विडो को है। अब इसमें बेसिकली जो बेनिफिट्स है, जो आठ प्रतिशत विडो की सीटें हैं उन पर लगभग तलाक वाली लड़कियों का चयन हो जाता है, क्योंकि तलाक लोग नौकरियों के लिए भी लेते हैं। ये सच्चाई है जो मैं स्वीकार करता हूँ इस चैनल के माध्यम से कि तलाक नौकरियों के लिए बहुत लिए जा रहे हैं। गंभीरता से सरकार को ज़रूरत है ऐसे मामलों को तहकीकात करने की। आठ प्रतिशत विडो की जो सीटें हैं, अगर उतनी विडो नहीं मिलती हैं तो तलाक के वाली जो महिलाएँ हैं उनको ये सीटें दे दी जाती हैं, तो ये भी है।
भूतपूर्व सैनिक मुझे लगता नहीं कि इन तीनों ही भर्तियों में कोई मिलेंगे, क्योंकि जो महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता की भर्ती एन एम्स की, उसमें तो सभी महिलाएं हैं, तो महिलाओं एक भी आपको भूतपूर्व सैनिक नहीं मिलेंगे, वो सीटें भी आप सभी को मिल जाएंगी। पीएच को जो रिजर्वेशन है वो दोस्तों चार परसेंट है, चार परसेंट सीटें विकलांग अभ्यर्थियों की हैं, दिव्यांग अभ्यर्थियों की हैं। अब देखिए उत्कृष्ट खेल कोटे से दो प्रतिशत रिजर्वेशन है तो वो उनको दिया जाएगा उत्कृष्ट खेल के। राजस्थान राज्य के बाहर अथान्य राज्य की महिलाएं जो विवाह उपरांत राजस्थान राज्य की मूल निवासी बन जाती हैं, उसे पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा। यानी कि अगर आप अन्य स्टेट से हैं और राजस्थान में आपकी शादी हो गई है और अगर आप फॉर्म भरना चाहती हैं, महिला अभ्यर्थी जो विवाहित हैं, तो आपको जनरल कैटेगरी से फॉर्म भरना है। मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, कोई भी, चाहे आप एससी की हों, चाहे आप एसटी की हों, चाहे आप ईडब्ल्यूएस की हों, चाहे किसी भी कैटेगरी की हों, अगर आप राजस्थान से में आपकी शादी हुई है, आप यूपी से हैं, पंजाब से, हरियाणा से, बिहार से हैं, तो आपको जनरल से फॉर्म भरना है। अब अगर आप लोग अपनी कैटेगरी से फॉर्म भर देंगे एससी एसटी से, तो भी आपको जनरल ही माना जाएगा। इसलिए पहले ही किसी भी पचड़े से फंसने से बेहतर है कि आप अपनी जो कैटेगरी है जनरल को भरें। ऑल इंडिया वैकेंसी है, कोई भी फॉर्म अप्लाई कर सकता है, बशर्ते आपके पास डिग्री, डिप्लोमा जो भी रिक्वायर्ड इन्होंने क्वालिफिकेशन मांगी है उसको फॉलो अप आप किए हुए होने चाहिए। दोस्तों जो आरपीएमसी है, यानी कि एआरटी और एलटी के लिए जो आरपीएमसी का जो रजिस्ट्रेशन है वो लिखना अनिवार्य होगा। अभ्यर्थी का ऑनलाइन आवेदन के अंतिम तिथि तक राजस्थान पैरामेडिकल काउंसिल में पंजीयन होना चाहिए। और इसी तरीके से इन्होंने बताया है जो आप लोगों की है ANMs के लिए, ठीक है, तो उसके लिए भी अंतिम तिथि तक बी ग्रेड नर्स का जो भी आपका आरएनसी का रजिस्ट्रेशन है वो होना चाहिए। अब ये हो गई आरएनसी की बात, विडो, डाइवोर्स, तलाक हमने सब बता दिया, मूल निवास की बता दी। अब दोस्तों देखिए, अब आप लोगों को जो है आयकर के बारे में मैं बताने वाला हूँ। आयकर, आयकर के लिए जो फीस है उसमें यहाँ पर छूट अगर आपको चाहिए तो बनवाना है, छूट नहीं चाहिए तो बिल्कुल कुछ भी नहीं करना। और मैं आपको सजेस्ट करूँगा सभी को कि आप लोग जो फॉर्म है, जो, जो फीस है वो पूरी की पूरी दे करके फॉर्म भर दे किसी भी पचड़े से बचने के लिए। आयकर बन के बारे में सुन लीजिए अब, ठीक है, ये मैं पहले के वीडियो में मैं बता चुका हूँ। आयकर सिर्फ जब ही चाहिए जब आप लोग ये फीस है ना, आपकी परिवार की जो वार्षिक आय है अगर ढाई लाख रुपए से कम है तो आपको फीस देनी है सिर्फ दो सौ पचास रुपया। अगर आपके परिवार की आय ढाई लाख रुपए से ज़्यादा है, ये, ये देखिए, अगर आप O B C N C L M B C N C L और ई डब्ल्यू एस में आते हैं तो आपको साढ़े तीन सौ रुपये फ़ीस देनी होगी। अगर आप ये साढ़े तीन सौ नहीं देना चाहते हैं और भाई कहते हैं कि हम तो ढाई सौ रुपये ही देंगे, तो ही आयकर बनवाना है। इसीलिए मैं गुजारिश करूंगा, आपसे निवेदन करूंगा कि आप लोग आयकर के लफड़े में ना पड़ें, क्योंकि सौ रुपये साढ़े तीन सौ की जगह ढाई सौ दोगे, सौ रुपये आपके आयकर बनने में भी लग जाएंगे, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है, इसलिए इस पर सेलेक्ट ही ना करें। अब बात आती है इसी में एक और चीज़, भाई एस सी एस टी के बच्चे जिनकी तो फीस पहले से ढाई सौ लग रही है, तो आपको भी भाई कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, कुछ भी नहीं करना आप लोगों को, आपकी कैटेगरी होगी वहाँ पे, आपका ढाई सौ में काम हो जाएगा। इसी तरीके से जिनको अगर फीस में छूट लेनी है, कोई उत्सुक हो भाई मैं तो आयकर बनवाऊंगा या बनवाऊंगी, तो बनवा सकते हो। बाकी बेसिकली आपको यहाँ पर सौ रुपये का बेनिफिट होगा। इस बेनिफिट्स को करने के लिए आपको एक आयकर बनवाना पड़ेगा जिसमें सौ डेढ़ सौ रुपये का खर्चा है। आप जाएंगे मित्र वाले के पास, नोटरी करवाएंगे, वो बनवाएंगे, वो एक अलग विषय होगा जो टाइम आपका वेस्ट होगा। इसलिए सजेस्ट करूंगा आयकर कंपलसरी नहीं है, ये वैकल्पिक है। अगर आप फीस में छूट लेते हैं तो ही आपको आयकर बनवाना है, अन्यथा नहीं बनवाना। इस बात को गौर कर लीजिए अच्छे से कि फीस में छूट लेनी है तो आयकर बनवाना है, अगर छूट नहीं लेनी, जितने पैसे बताए इन्होंने देने हैं आपको, तो आयकर आपको नहीं बनवाना। ठीक है दोस्तों, ये हो गई आयकर की बात। अब सबसे बड़ा जो सवाल है वो आप लोगों का है कि जो आपका जाति प्रमाण पत्र है वो, एक और चीज़ यहाँ पर देखिए, एक और चीज़ यहाँ पर देखिए, विडो एंड डाइवोर्स से रिलेटेड है ये। समस्त विडो एंड डाइवोर्स इस बात पर गौर करें। आपका जो दोस्तों देखिए, जो विडो एंड डाइवोर्स हैं, आपको एक सर्टिफिकेट देना होगा कि मैंने दोबारा विवाह नहीं किया है। ठीक है, दोबारा विवाह नहीं किया है। अगर आप लोग आवेदन की लास्ट डेट के बाद, यानी कि जो भी इन भर्तियों के आवेदन की लास्ट डेट है, जैसे किसी की ANMs की है तेईस बाईस जनवरी, इसी तरीके से उनकी है उन्नीस, उनतीस जनवरी, अगर विडो एंड डाइवोर्स आप हैं तो आपको फॉर्म भरते समय तो एक एफिडेविट देना होगा वेरिफिकेशन के समय कि मैंने शादी नहीं की थी। अगर आप आवेदन की लास्ट डेट के बाद शादी कर भी लेती हैं तो भी आपको उस कैटेगरी का लाभ दिया जाएगा विडो एंड डाइवोर्स का। ठीक है, इस बात को भी समझने की आवश्यकता है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ पर प्रमाण पत्रों का सत्यापन। देखिए अब आगे आपका जाति प्रमाण पत्र, ये देखिए यहीं पे लिखा हुआ है सारी की सारी चीज़ें, हम भी इसी से पढ़ के आप लोग को बताते हैं। अब जाति के लिए देखिए सुन लीजिए दोस्तों, S C, S T, O B C, M B C, E W S जाति प्रमाण पत्र आवेदन की अंतिम तिथि तक जारी किया हुआ प्रस्तुत करना होगा। ठीक है, अब इसमें क्या है, एस सी एस टी वालों के पास अगर पुराना है, डिजिटल है तो चल जाएगा। बात समझे, एस सी एस टी के पास पुराना है, डिजिटल है, चल जाएगा, आपको नया बनवाने की आवश्यकता नहीं है। अब देखिए जो ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स हैं और ओ बी सी हैं, O B C E W S, समझिएगा इस चीज़ को। अगर आपके पास आपका कास्ट सर्टिफिकेट यानी जाति प्रमाण पत्र तीन साल से ज़्यादा पुराना नहीं हो, बेसिकली बात समझने की ये है कि O B C, M B C भी शामिल कर लीजिए इसमें, ई डब्ल्यू एस भी, आपका कास्ट सर्टिफिकेट किसी भी सूरत में तीन साल से ज़्यादा पुराना नहीं हो। अगर आपका कास्ट सर्टिफिकेट तीन साल से ज़्यादा पुराना नहीं है तो आपको एक एफिडेविट यहाँ पे देना होगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देखिए एफिडेविट देना होगा, शपथ पत्र कि मैं उस वर्ष वक्त जब ये फॉर्म भराए गए थे, आवेदन चल रहे थे, तो उस वक्त मैं M B C, E W S या ओ बी सी कैटेगरी में था या थी, ये आपको देना पड़ेगा। तो आपका जो जाति प्रमाण पत्र है वो तीन साल तक चलाया जा सकता है। फिर भी अगर आप लोगों को कन्फ्यूजन है, आपको डर लग रहा हो, तो O B C, M B C and E W S तीनों ही कैटेगरी के कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके मैं निवेदन करूंगा कि आप अपने जाति प्रमाण पत्र की वैलिडिटी देख लीजिए। अगर आपको डर है तो, जो मैं बात बता रहा हूँ वो बिल्कुल फैक्ट है। अगर आपको डर लग रहा है भाई नहीं मेरा तो मेरा दो साल पुराना हो गया, पता नहीं मुझे बाहर नहीं कर दें भर्ती में से, तो आप नया बनवा सकते हैं। ये उन लोगों के लिए है जिनको डर लग रहा है। तो जिनको डर लग रहा है उनका एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं हो, दोनों ही चीज़ें मैं समझा देता हूँ। जिनको डर है कि मुझे नहीं निकाल दें वो एक साल से ज़्यादा पुराना ना लगाएं, और जिनको मेरी तरह बिल्कुल पता है कि हाँ भाई चलो देखा जाएगा, तो वो तीन साल तक एक एफिडेविट दे करके अपने जो जाति प्रमाण पत्र हैं वो चला सकते हैं। ये ऐसा किया गया, देखिए तीन साल तक। अब देखिए जो आप लोगों का जाति प्रमाण पत्र है वो पिता के नाम का होना चाहिए, विवाहित महिला अभ्यर्थी हों चाहे अविवाहित महिला अभ्यर्थी हों, तो पिता के नाम का जाति होना चाहिए। इसमें आप लोगों को गलती नहीं करनी है, ठीक है। जाति प्रमाण पत्र जो विवाहित महिला अभ्यर्थी हैं या अविवाहित हैं उन सबको पिता के नाम का जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए। मुझे इतना भी पता है कि कुछ जो महिला अभ्यर्थी हैं जैसे लव मैरिज कर लेती हैं, ऐसा मेरे सामने एक डेढ़ साल पहले एक मैटर आया था, ठीक है, तब बता रहा हूँ। मान लो कोई महिला अभ्यर्थी अगर शादी कर लेती है लव मैरिज, तो वो क्या करती है, अपने पति के नाम का बनवा लेती है। क्या? कास्ट सर्टिफिकेट।
ऐसा नर्सिंग भर्ती 2018 में हो चुका है, ठीक है। शिक्षक भर्ती रीट में भी मेरे पास एक मैटर आया था, इस तरीके से बातचीत हुई थी। तो जो महिला अभ्यर्थी पति के नाम का जाति प्रमाण पत्र लगाएगी उसे लाभ नहीं मिलेगा आरक्षण का। तो ये भी आप लोग समझें कि जाति प्रमाण पत्र है पिता के नाम पे हो, ठीक है, ये आपको समझने की ज़रूरत है। जाति की बात हो गई। अब जो एस सी एस टी के जो अभ्यर्थी हैं उनके पुराने ही चल जाएंगे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं अनुसूचित जाति जनजाति की विवाहित अविवाहित महिला आवेदक को आरक्षित प्रवर्ग का लाभ प्राप्त करने तो अपने पिता के नाम और निवास के स्थान पर सक्षम अधिकारी द्वारा जाति प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। पति के नाम और निवास स्थान पर कोई भी जाति प्रमाण पत्र मान्य यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हैं। तो समझ में आ गई होगी कि जाति प्रमाण पत्र पिता के नाम का हो, ओबीसी में है, एमबीसी में है, ईडब्ल्यूएस में है, तो आपके पास जो जाति प्रमाण पत्र है तीन साल से ज़्यादा पुराना नहीं हो। अगर आपके पास डर लग रहा हो भाई कि हमें नहीं भाई हम तो नहीं मानेंगे आपकी बात, मेरी बात नहीं मानना, तो भाई आपका एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं हो। दोनों ही चीज़ें हम बता देते हैं। और ये जो भी डॉक्यूमेंट जो हैं आपके आवेदन की लास्ट डेट से पहले के हों, आवेदन की लास्ट डेट से पहले के हों। लेकिन इसमें भी एक चीज़ इन्होंने सत्रह अक्टूबर को एक नोटिफिकेशन जारी किया था साथियों, सत्रह अक्टूबर 2022 को, कि अगर आपका जाति प्रमाण पत्र आवेदन की अंतिम तिथि के बाद का भी है तो आपको एक एफिडेविट देना होगा और उसमें ये बताना होगा कि हाँ मैंने जो है उस वक्त वक्त आवेदन के वक्त मेरी कैटेगरी ओबीसी एनसीएल थी, ईडब्ल्यूएस थी या जो भी थी, वो भी आप लोग कर सकते हैं। आप दोस्तों देखिए, विवाह प्रमाण पत्र के बारे में सबसे बेसिक सी बात यह है, विवाह प्रमाण पत्र पहली बात तो आपके पास होना चाहिए, अगर नहीं है तो आप लोग बनवाएं। अब एक और चीज़ जो बहुत महत्वपूर्ण है, एक छः दो हज़ार दो के बाद अगर आपके पास आपके दो से ज़्यादा बच्चे हुए ना, तो आप नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होंगे। यानी कि एक छः दो हज़ार दो के बाद आपके बच्चों की संख्या, अगर विवाहित आप हैं महिला या पुरुष, तो बच्चों की संख्या दो से ज़्यादा ना हो, ये भी आप लोगों को बेसिकली समझने की ज़रूरत है, ठीक है। इसके अलावा हम आपको बताएं कि जो बोनस अंक हैं वो आपको 10, 20 एंड 30 ये मिलने वाले हैं। बोनस किन किन को मिलेंगे? जो व्यक्तिगत अनुबंध, संविदा, अस्थायी आधार, यूटीबी पर, प्लेसमेंट एजेंसी, एनजीओ, 108, पीपीपी मोड, जिस भी प्लेटफॉर्म पर आप लोग लगे हैं, बशर्ते सरकारी प्लेटफॉर्म हो तो ही बोनस यहाँ पे दिया जाएगा। बोनस जो है अधिकतम तीन वर्ष के तीस अंक ही निर्धारित यहाँ पे किए गए हैं। अब आपका जो बोनस जो काउंट है वो कब तक का होगा, यानी कि तेईस तारीख से एनएम के फॉर्म शुरू हैं और तीस तारीख से एल टी आर टी के शुरू हैं, तो उनसे एक दिन पहले ए एन एम्स के बाईस दिसंबर तक, इनके उनतीस दिसंबर तक, उनतीस दिसंबर तक, बाईस दिसंबर तक जो भी आपके दिन महीने साल बन रहे हैं उतने दिनों का आपको अनुभव प्रमाण पत्र है वो यहाँ पर अपलोड करना होगा। अगर किसी अभ्यर्थी ने टुकड़ों में काम कर रखा है, टुकड़ों से मतलब ये है कि भाई आठ महीने कहीं काम कर लिया, सरकारी हो बशर्ते पाँच महीने कहीं काम कर लिया, तो आपका एक साल हो जाएगा, ठीक है, इस बात का भी ध्यान रखें। अब बात आती है कि वेरिफिकेशन जो है वो आप लोगों का डेढ़ गुना अभ्यर्थियों का होगा, डेढ़ गुना, पिछले बार थे दो गुना, ये डेढ़ गुना इन्होंने अच्छा किया है, बहुत अच्छा मतलब किया गया, क्योंकि दो गुना में जो था कि एक गुना का ही नंबर आना था, फिर वो लोग कन परेशान होते थे, दुख होता था कि हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ। कम से कम डेढ़ गुना में कुछ तो ऐसे भी होंगे जिनके कागजातों में कमी होगी, कुछ एलिजिबिलिटी को भी पूरा नहीं करते होंगे, इसलिए डेढ़ गुना में ये है कि जितने भी डेढ़ गुना कैंडिडेट बुलाएंगे उसमें एक गुना तो लग ही जाएंगे, कुछ की डॉक्यूमेंट में कमी होगी, कुछ मान लो सौ दो सौ की वेटिंग्स भी आ गई, तो कहीं ना कहीं इससे भला होगा। अच्छा मतलब किया गया है कि डेढ़ गुना जो अभ्यर्थी है वो इन्होंने बुलाए हैं। अब आप लोगों का बचता है दोस्तों जो सवाल है वो मेरे अकॉर्डिंग आयकर का हमने बता दिया, विवाह प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, मूल निवास आपके पास होना चाहिए, और ये सारे के सारे जो डॉक्यूमेंट है ना वो डिजिटल हों, और अगर डिजिटल से पहले आपके बन रखे हैं, ठीक है, तो डिजिटल बनवाने की भी आवश्यकता नहीं है, ठीक है, लेकिन ज़्यादा पुराना नहीं हो, डिजिटल फॉर्मेट में बना हुआ होना चाहिए। विवाह प्रमाण पत्र के बारे में मैं बता देता हूँ। अब क्या है कि दोस्तों आप डिजिटल बनने लगे हैं, क्या बनने लगे हैं, डिजिटल बनने लगे हैं। और पहले क्या होता था, आपका बड़ा सा फ़ोटो, उस पर सरपंच या जो भी नुमाइंदे होते थे, सेक्रेटरी वगैरह, उनकी साइन होती। तो अगर आपका पहले पुराना बना हुआ ना, पेन वगैरह से लिख के प्रमाणित किया जाता है कि ये, अगर इस तरीके का आपका पेन वगैरह से, मोहर वगैरह से बन रखा है तो वो भी चल जाएगा, ठीक है, बेसिकली उसको भी लेके भी चिंता ना करें। लेकिन अब क्या है, डिजिटल फॉर्मेट में बन रहे हैं। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हमने आपको बताई हैं। एक छः दो हज़ार दो के बाद दो से अधिक बच्चे नहीं हो, इस बीच का ध्यान रखें। और ये आपका विवाह प्रमाण पत्र के बारे में है।
देखिए, राज्य सरकार के परिपत्र क्रमांक बाईस पाँच दो हज़ार छः के अनुसार राजकीय सेवा में नियुक्ति हेतु विवाह प्रमाण पत्र पंजीयन करवाना अनिवार्य किया गया है। ऐसे अभ्यर्थियों द्वारा यदि विवाह पंजीयन कर, नहीं करवाया गया है, वे इस हेतु नियुक्ति के पात्र नहीं होंगे। उक्त परिपत्र जारी होने की तिथि से पूर्व विवाहित अभ्यर्थी जिन्होंने विवाह पंजीकरण नहीं कराया है, उन्हें द्वारा इस आशय का प्रस्तुत करना होगा। यानी कि बाईस पाँच दो हज़ार छः से पहले जिनकी शादी हो रखी थी, तो वो क्या था कि उस टाइम पे रजिस्ट्रेशन नहीं होते थे कि शादी का रजिस्ट्रेशन अनिवार्य है, तो उससे पहले के अभ्यर्थियों को बताना होगा कि हमारी शादी भाई बाईस पाँच दो हज़ार छः से पहले हो गई थी, तो हमारे पास विवाह प्रमाण पत्र नहीं है। ठीक है, ये यहाँ पर है। भूतपूर्व सैनिक कोई मिलेगा नहीं, जहाँ तक मेरा मानना है। और ये सारी चीज़ें आप लोगों की हैं। देखिए, ई डब्ल्यू एस का भी इन्होंने बताया है, नियमानुसार इनकम एंड असेट सर्टिफिकेट प्रस्तुत करना होगा। आर्थिक रूप से कमजोर अभ्यर्थियों को जारी किए जाने वाले इनकम एंड असेट सर्टिफिकेट की वैधता के संबंध में एक वर्ष के लिए मान्य किया गया है। एक बार उक्त इनकम सर्टिफिकेट जारी होने के उपरांत अगर प्रार्थी आगामी वर्ष में भी आर्थिक कमजोर वर्ग के लिए निर्धारित मापदंडों के अनुसार पात्र है, तो इस स्थिति में प्रार्थी से सत्यापित संलग्न प्रमाण पत्र के आधार पर पूर्व में जारी इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट को ही मान लिया जाएगा। ऐसा तीन वर्षों के लिए किया जा सकता है। तो ई डब्ल्यू एस का भी तीन वर्षों तक किया जा सकता है, लेकिन आपको एक जो शपथ पत्र जो है निर्धारित फॉर्मेट का वो अपलोड करना होगा। अगर नया ई डब्ल्यू एस अगर आपके पास एक साल से ज़्यादा पुराना हो गया तो आप एक सर्टिफिकेट इनकम एंड एसेस का जो है शपथ पत्र है वो लगा सकते हो, तो वो तीन साल तक आपका ई डब्ल्यू एस चल जाएगा। इसी तरीके से ये जो व्यवस्था है O B C and M B C के लिए भी है। ठीक है दोस्तों, ये आप लोगों का O B C and M B C का भी यहाँ पर दिया गया है प्रमाण पत्र। ठीक है, तो सारी के सारी जो चीज़ें हमने बता दी हैं ये आप लोग O B C M B C का पढ़ लीजिए इसमें। ठीक है, ये सारा का सारा इन्होंने दिया है, अधिकतम तीन वर्षों तक, एक वर्षों तक, वैसे एक वर्ष तक ही वैध है, लेकिन एक, एक साल से ज़्यादा हो गया नहीं बनवा पा रहे तो एक सर्टिफिकेट लगा सकते हैं आप लोग, एफिडेविट लगा सकते हैं, उसके आधार पर आपको ये सारा तीन साल तक कर सकते हो। <coughs> सॉरी दोस्तों, अगर आपको कोई भी और भी समस्या हो, आयकर किस स्थिति में बनवाना है वो भी हम आपको बता दिया कि आयकर नहीं बनवाना, बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है आयकर बनवाने की। और फिर भी भाई दिल कर रहा हो आपका कि भाई चलो हमें तो बनाना ही है तो बनवा सकते हो। और ये कुछ महत्वपूर्ण नोट्स हैं। सबसे ज़रूरी मैं निवेदन करूँगा आप लोग सबसे ज़्यादा क्या है कि आप पढ़ा करें, ये जो विज्ञप्ति है ना इनको पढ़ा करें, अच्छे से पढ़ा करें आप लोग।
और बोनस प्लस मेरिट के आधार पर आपका चयन किया जाएगा, ठीक है। तो एक और चीज़, मार्कशीट वगैरह के संबंध में जितनी भी जो मार्कशीट हैं आप लोगों की, मान लीजिए आप लोगों ने ANM के फर्स्ट ईयर में बैक आ गई, ठीक है, बैक आ गई, बैक का पेपर दिया, यानी कि सप्लीमेंट्री बैक का मतलब ये, फिर सप्लीमेंट्री में पास हो गए, तो सारी की सारी मार्कशीट अपलोड होंगी, जाति अपलोड होगा, मूल निवास अपलोड होगा, विवाह प्रमाण पत्र, सब कुछ यहाँ पे अपलोड होंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये इन चीज़ों का ध्यान रखें। तो ये जानकारी थी। और अनुभव प्रमाण पत्र जो है एक फॉर्मेट जारी होगा, उसका कोडिंग बनवाना है, बहुत सारी चीज़ें उसमें आप लोगों को करनी होंगी, ठीक है। इसके अलावा बोनस गवर्नमेंट के अलावा जो प्राइवेट हॉस्पिटल में काम कर उनको बोनस नहीं दिया जाएगा, ठीक है, इस बात को भी समझने की आवश्यकता है। बोनस अनुभव है, आवेदन की जो डेट होगी उससे एक दिन पहले तक का मान्य होगा, ठीक है। जिन जिन को बोनस मिलना उन सबको पता है। तो ये सारी जानकारी है, बिल्कुल भी पैनिक ना हो, निराश नहीं हो। और अब दो मिनट में बताते हैं आपको, देखिए क्या क्या करना है, फिर से बता देते हैं। देखिए बेसिक सी बात जो है वो, सबसे पहले मूल निवास पिता के नाम का हो, शादीशुदा है तो वो पिता के नाम से इशू नहीं हो पाएगा, तो पति का है तो चल जाएगा। दूसरी बात, जाति प्रमाण पत्र एस सी एस टी कितना भी पुराना हो चल जाएगा, बशर्ते डिजिटल हो। एस इसके अलावा O B C, M B C, E W S का जो कास्ट सर्टिफिकेट है अर्थात जाति प्रमाण पत्र है वो तीन वर्षों से ज़्यादा पुराना नहीं हो। अगर आपका मन कर रहा है, आपको डर लग रहा है तो आपका एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं हो। मैं क्योंकि सारी चीज़ें तुम ही पर छोड़ देता हूँ, इसलिए छोड़ देता हूँ कि कल को आप ये ना कहें कि आपने हमें गलत गाइड किया था। वैसे तो नियमों के अकॉर्डिंग आप लोग O B C, M B C, E W S तीन साल तक पुराना भी चला सकते हैं, लेकिन उसके साथ एक शर्त है कि आपको एक शपथ पत्र देना होगा। अगर शपथ पत्र नहीं दे सकते तो आपका जो सर्टिफिकेट है एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं हो। ये बातें लागू होती हैं ओबीसी पे, एमबीसी पे, ईडब्ल्यूएस पे। एससी एसटी का पुराना चल जाएगा। आयकर सिर्फ जब भी बनवाना है जब आप साढ़े तीन सौ रुपये की जगह ढाई सौ रुपये फ़ीस देना चाहें। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप आयकर के चक्कर में बिल्कुल भी ना पड़ें, आयकर ज़रूरी है ही नहीं। एक छः दो हज़ार दो के बाद बच्चों की जो संख्या, अगर आप विवाहित महिला या पुरुष अभ्यर्थी हैं तो बच्चों की संख्या दो से अधिक नहीं हो, ठीक है। अन्य राज्य की जो महिला अभ्यर्थी हैं जो यहाँ पर फॉर्म भर रही हैं उनको जनरल कैटेगरी में माना जाएगा, इसलिए वो अगर भले ही आप अन्य राज्य में एसटी में आती थी, एससी में आ रही हैं, किसी भी कैटेगरी में आ रही हैं, लेकिन यहाँ पर आपको अगर इस भर्ती में फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो आपको माना जाएगा जनरल कैटेगरी में, ठीक है। इन चीज़ों का ध्यान रखें। मोबाइल नंबर जो है आप लोगों के जो हैं वो आधार कार्ड में एक बार चेक कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। मोबाइल नंबर जो है आधार कार्ड में चेक कर लीजिएगा कि आपने कौन से नंबर दिए हैं, और फॉर्म भरो जब ऐसे नंबर देना भाई, टेलीफोन नंबर या मोबाइल नंबर जो आपके चालू रहे। ऐसा नहीं है दो सौ रुपये की सिम खरीद ली, दो महीने चल गई और फिर भाई उसको कह दिया कि चलो अब इसको फेंक देते हैं, तो ऐसी सिम के नंबर नहीं देने हैं। स्वयं के मोबाइल नंबर देने हैं जो चालू हों। आधार कार्ड में जो नंबर है वो आप लोग चेक करवा सकते हैं। इसके अलावा भी बता देते हैं, फॉर्म भरने के समय ना तो पैन कार्ड चाहिए भाई और ना तुम्हारी बैंक पासबुक चाहिए। तो फॉर्म भरने के लिए आपकी चाहिए कि दसवीं बारहवीं जाति मूल आयकर, आयकर अगर फीस में छूट लेनी तो चाहिए, विवाह प्रमाण पत्र, ये सारी चीज़ें चाहिए, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा दोस्तों, कितना आप लोग सहमत हैं हमारी जानकारी से वो भी ज़रूर बताएं। अगर कोई अभ्यर्थी रीट शिक्षक भर्ती का भी इस वीडियो को देख रहा है तो बेसिक सी बात है उनके लिए भी ये चीज़ें लागू होती हैं जाति मूल को लेकर के, ठीक है। तो धन्यवाद आप सभी साथियों का इस वीडियो को देखने के लिए। मुझसे कोई गलती हुई हो, कोई बात आपको समझ में नहीं आई हो तो वो भी आप मुझसे चर्चा कर सकते हैं, बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में जा कर के। एक और देखिए, यहाँ पर हमने एक और चीज़ कही थी, अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के अभ्यर्थियों को विभाग के परिपत्र क्रमांक निर्धारित प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने की अनुमति होगी। सत्रह दस का जो मैंने आदेश बताया था, सबसे पहले तो ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट हैं आप के आवेदन की अंतिम तिथि से पहले के हैं और नहीं भी हैं तो जाति के लिए इन्होंने एक चीज़ कही है, जाति प्रमाण पत्र के लिए है बेसिकली ये चीज़ कि आवेदन की लास्ट डेट के बाद भी आप लोग जाति बनवा सकते हैं, लेकिन एक सर्टिफिकेट सॉरी एफिडेविट जो है आपको देना होगा और उसमें लिखवाना होगा कि जिस समय फॉर्म भरे गए थे उस वक्त में उसी कैटेगरी में था जिस कैटेगरी मैंने फॉर्म भरा था। ये सभी के लिए लागू है। सबसे पहले तो कोशिश करिए कि आपका लास्ट डेट से पहले बन जाए, और लास्ट डेट से पहले नहीं भी बने ना तो ये एफिडेविट ध्यान रखें सत्रह अक्टूबर 2022 की कार्मिक विभाग की अधिसूचना के अकॉर्डिंग, ठीक है। सारी चीज़ें हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात ये बताएं आपको दोस्तों, यहाँ पर जो भी भर्ती होती है, अब ये जो मैंने पढ़ के आपको बताया है, देख के बताया है या अपने विवेक के आधार पर बताया है, सबसे बड़ी बात क्या है ना, ये लोग कंफ्यूज बड़ा करते हैं। आवेदन की लास्ट डेट से पहले का भी हो, आवेदन की लास्ट डेट से बाद का भी चल जाएगा, एफिडेविट दे दो। ओबीसी एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं हो, तीन साल भी चल जाएगा, एफिडेविट दे दो। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली क्या है कि बच्चों को या आपको मेरे को ना थोड़ा सा परेशान करती हैं, यार सच क्या है। तो इसलिए ना जो बता रहे हैं आपको उस पर गौर करें आप लोग, और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, और बिल्कुल भी चिंता ना करें, बिल्कुल अपना जो है डॉक्यूमेंट को पूरा करें। एक बार आधार कार्ड के जो नंबर हैं वो आप लोग देखें, उसमें फ़ोन नंबर कौन से दे रखे थे, तो ये है। और बाकी चीज़ें तो हमने बता ही दी है, एज कितनी रहेगी, कितना क्या रहने वाला है, सारी की सारी चीज़ें हैं। और पैंतालीस साल अठारह से चालीस, पाँच दस की ये छूट है। विधवा डाइवोर्स के लिए कोई विधवा तलाकशुदा के लिए कोई उम्र सीमा निर्धारित नहीं की गई है, वो जितनी मर्जी उनकी उम्र हो वो फॉर्म भर सकती हैं, ठीक है। बढ़िया वेतनमान मिलेगा, पे मैट्रिक्स लेवल एट की ये चारों के चारों भर्ती है, यानी कि अब दोस्तों फ़िलहाल इस वीडियो में इतनी ही जानकारी है। एक और चीज़ बता देता हूँ जो मुझे सवाल मिला था, ये जो योग्यता के बारे में किसी ने पूछा था मुझे जिस दिन मैंने वीडियो अपलोड किया था, देवनागरी लिपि का, हाँ ये बात देवनागरी लिपि में ये जो लिखा गया ना, ये देवनागरी लिपि में लिखा गया, बाएं बाएं से दाएं, ठीक है, दाएं से बाएं, तो ये इस तरीके से है देवनागरी लिपि, कोई बड़ी बात नहीं है, ये हो जाएगा आपके लिए। धन्यवाद आप सभी का दोस्तों इस जानकारी को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत। सभी से चाहूँगा इस वीडियो को शेयर करें। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।